दरपोग पत्थर, बहुत पहले की बात है एक शिल्पकार मूर्ती बनाने के लिए जंगल में पत्थर धून ले गया, वहाँ उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया, जिसको देखकर वह बहुत खुश हुआ और कहा यह मूर्ती बनाने के लिए बहुत ही सही है, जब वहां रहा था तो उसको एक और पत्थर मिला उसने उस पत्थर को भी अपने साथ ले लिया। घर जाकर उसने पत्थर को उठा कर अपने ओजारों से उस पर कारीगरी करनी शुरू कर दिया। वह पत्थर कुछ नहीं बोला। कुछ समय में शिर्पकार ने उस पत्थर से बहुत अच्छी भगवान की मूर्ती बना दी। गाव की लोग मूर्ती बनने के बाद उसको लेने आये। उनने सोचा कि हमें नारियल फोरने के लिए एक और पत्थर की जरूरत होगी। उन्होंन इसनान कराता और उस पत्थर पर नारियल फोरता था। जब लोग उस पत्थर पर नारियल फोरते तो बहुत परेशान होता। उसको दर्ध होता और वल्चिल लाता लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं था। उस पत्थर ने मूर्ती बने पत्थर से बात करी और कहा कि अब शिल्पकार तुम पर कारीगरी कर रहा था यदि तुम उस समय उसको नहीं रोपते तो आज मेरी जगल तुम होते। लेकिन तुमने आसान रास्ता चुना इसलिए अभी तुम डख उठा रहे हो। उस पत्थर को मूर्ती बने पत्थर की बात समझ आ गई थी। उसने कहा कि अब से मैं भी कोई शिकायत नहीं करूंगा। इसके बाद लोग आकर उस पर नारियल फोड़ते। नारियल तूटने से उस पर भी नारियल का पानी गिरता और अब लोग मूर्ती को प्रसाद का भोब लगा कर उस पत्थर पर रखने लगे। सीख, हमें कभी भी कथिन प